हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक. आज के हम इस वीडियो में करने वाले हैं class tenth English first flight text book का chapter number 1, a letter to God. ठीक है, वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो और अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ फर्स्ट ऑफ ऑल आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। स्टार्ट करते हैं वीडियो बिना किसी देरी के। अ लेटर टू गॉड आपका चैप्टर स्टार्ट होता है। The house, the only one in the entire valley, sat on the crest of a low hills. From this height one could see the river and the field of ripe corn dotted with the flowers that always promised a got good harvest. ठीक है, पूरे एंटायर वैली में सिर्फ एक ही हाउस था जो हिल्स के ऊपर था, जहाँ उतने ऊंचाई से हम लोग रिवर और जो कॉर्न के जो फील्ड होते हैं, जो जिसके ऊपर फ्लावर्स आए हुए थे, जो हमसे यह प्रॉमिस करते हैं कि इस बार की जो फसल है वो अच्छी होगी, हार्वेस्टिंग उसकी अच्छी होगी। लेकिन सिर्फ एक ही चीज़ सही थी जो था पानी, बारिश। ठीक है, डाउनपोर का मतलब होता है बारिश, बारिश या फिर कम से कम एक एटलीस्ट अ शॉवर, यानी कि एक बार सिर्फ बारिश की बौछार वो क्रॉप के लिए काफ़ी था। Throughout the morning Lencho, who knew his field intimately, had done nothing else but see the sky towards the north east. दूसरी सुबह लैंचो जो है मॉर्निंग में से उसने कुछ भी काम नहीं किया था अपने खेती में, सिर्फ वो अपने खिड़की से बाहर नॉर्थ ईस्ट की तरफ देखता रहता था कि कहीं से बादल आए और बारिश होए। Now we are really going to get some water woman. यहाँ पे वुमन जो है वो उसकी वाइफ है, तो अपनी वाइफ को बोलता है कि अभी हमको सच में पानी की ज़रूरत है, हमारे क्रॉप्स को अब पानी की सच में ज़रूरत है। उनकी जो वाइफ है जो सुपर, सपर का मतलब होता है रात का खाना, डिनर। ठीक है, तो उनकी जो वाइफ है वो रात का खाना डिनर बना रही थी और वो बोलती है कि हाँ अगर भगवान चाहे तो फिर बारिश हो सकती है। और उनके जो बड़े बच्चे थे वो खेत में काम कर रहे थे और छोटे बच्चे जो थे वो घर के पास में खेल रहे थे, जब तक उनकी मम्मी ने उन, जब तक उनकी मम्मी उनको बुलाती नहीं है। थोड़ी देर बाद उनकी मम्मी उनको बुला लेती है खाना खाने के लिए। ठीक है, It was during the meal that just as Lencho has had predicted. जब वो लोग खाना खा रहे थे तब लैंचो को ऐसा लगता है कि बारिश के जो बड़े-बड़े जो ड्रॉप्स हैं वो गिर रहे हैं। और in the north east huge mountains of clouds, और नॉर्थ ईस्ट की तरफ से बड़े-बड़े जो क्लाउड्स है वो आ रहे हैं और बारिश हो रही है। हवा भी बहुत ही फ्रेश और स्वीट सी चल रही है। ठीक है, बहुत ही फ्रेश हवा चल रही थी। The man went out for no other reason than to have the pleasure of feeling the rain of the his body. अभी लैंचो जो है वो बाहर आ जाता है, क्यों? क्योंकि उसको रेन जो है, बारिश जो है, उसको उसकी फीलिंग उसको लेनी थी।
And when he returned he exclaimed these aren't rain drops. और इसका वो बोलता है कि ये जो बारिश के जो बूंद नहीं है, ठीक है, आसमान से जो गिर रहा है वो बारिश की बूंदें नहीं है, जो बड़े बड़े जो ड्रॉप्स गिर रहे हैं वो टेन रुपीज़ है और जो छोटे छोटे जो ड्रॉप है वो फाइव रुपीज़ के कॉइन है, ऐसा लेंचो बोलता है। With a satisfied expression he regarded the field of ripe corn with its flowers draped in a curtain of rain. वो ऐसा बोलता है कि उसका जो कॉर्न है, उसके जो खेती है, जो फ्लावर्स है, वो रेन से ढक गया है। But suddenly a strong wind, तभी एक बहुत ही तेज़ी से हवा चलने लगती है और तेज़ी से बारिश भी स्टार्ट हो जाती है। बड़े बड़े जो ही हेल स्टोन्स हैं, यानी कि जो बर्फ़ के जो गोले हैं वो गिरना स्टार्ट हो जाते हैं, ठीक है। और these truly did resemble new silver coin, और ये जो है एक न्यू सिल्वर कॉइन की तरह लग रहा है। दी बॉयज़ एक्सपोजिंग देमसेल्व्स, और फिर जो बच्चे हैं वो भी बाहर आ जाते हैं, ठीक है, बारिश में। रैन आउट टू कलेक्ट जो भी फ्रोजन जो फ्रोजन पियर्स जो है, यानी कि जो आइस के गोले हैं उनको उठा के वो लोग क्रॉप्स के बाहर फेंक देते हैं। It was really getting bad now, ये बहुत ही ख़राब हुआ ऐसा लेंचो बोल रहा है। आई होप्ड, लेंचो बोल रहा है कि मुझे आशा है कि ये जल्दी से चला जाए, लेकिन ये जो बारिश है, ये जो तूफ़ान आई थी वो जल्दी से गया नहीं। फॉर एन आवर, एक घंटे तक ऐसा ही चलता रहा, तेज़ बारिश, ज़ोर से हवा चल रही थी और उनके जो घर पे, उनके गार्डन में, हिल साइड पे इनफ उनकी कॉर्न फील्ड यानी कि उनकी जो खेती थी उनके पूरे वैली में पूरा बर्फ़ बर्फ़ हो चुका था। The field was white as it covered with salt, जो उनकी जो खेती थी वो पूरा वाइट वाइट हो गया था, जैसा कोई नमक होता है वैसा, वो नमक से पूरा कवर्ड हो गया था। Not a leaf, अब ट्रीज के ऊपर एक पत्ता भी नहीं बचा था। The corn was totally destroyed, उनकी जो खेती थी वो पूरी तरह से ख़त्म हो चुकी थी, पूरी तरह से ख़राब हो चुकी थी, डिस्ट्रॉय हो चुकी थी। द फ्लावर्स वेर गॉन, और जो प्लांट्स के ऊपर जो फ्लावर्स आए हुए थे पहले वो भी चले गए। लेंचो की जो आत्मा है, लेंचो का जो सोल है वो बहुत ही ज़्यादा दुखी हो गया Lencho. And when the storm was had passed he stood in the middle of the, जब तूफान चला गया तो जो लेंचो है, यहाँ पे आप देख सकते हैं पिक्चर में आपको दिख रहा होगा, लेंचो जो है वो फील्ड के एकदम बीचों बीच खड़ा हो जाता है और उनके जो सॉन्स हैं, उनके जो बेटे हैं उनको बोलता है a plague of locusts. Locust मतलब ऐसे इंसेक्ट जो क्रॉप्स को बहुत ही काफ़ी बहुत ही बड़ी मात्रा में डिस्ट्रॉय कर देते हैं, उसको लोकस्ट कहते हैं, ठीक है। लोकस्ट जैसे जो इंसेक्ट है, ऐसा बोल रहा है कि a plague of locust would have left more than this, the hail has left nothing.
लेंचो बोल रहा है कि अगर एक बार लोकस्ट यानी कि लोकस्ट इंसेक्ट जो है अगर हमारे क्रॉप को खा के मतलब डिस्ट्रॉय कर दिया होता तो भी हमको उतना नुकसान नहीं होता जितना ये इतनी तेज़ से बारिश आने यानी कि जितनी इतनी तेज़ से तूफ़ान आने पर हमको नुकसान हुआ है। यानी कि अगर लोकस्ट इंसेक्ट उनके क्रॉप को ख़राब करता तो कम से कम थोड़े बहुत क्रॉप्स उनके बच भी जाते हैं, लेकिन अभी इस समय उनका जो तूफ़ान आया था उससे उनके पास कुछ भी नहीं बचा है, सारा क्रॉप्स वेस्ट हो गया है, ठीक है। और इस साल की उनकी जो पूरी मेहनत थी वो पूरा वेस्ट चला गया और इस साल उनके पास कोई भी कॉर्न नहीं बचा। और ये जो रात है उनके लिए बहुत ही दुख भरी रात हो गई। There is no one who can help us, और अब उनकी कोई मदद करने वाला भी नहीं था। We will all go hungry this year, और वो लोग इस साल भूखे ही मर जाएँगे। But in the hearts of all who lived in that solitary house in the middle of the valley there was a single hope, help from God. लेकिन एक लास्ट आशा उनके पास बची थी, भगवान, ठीक है। वैली के बीच में एक मंदिर था, एक टेंपल था जहाँ पे भगवान थे, ठीक है, मतलब भगवान वहाँ पे भगवान का जो टेंपल था, ठीक है, गॉड का टेंपल था, तो वहाँ पे उनकी एक लास्ट आशा बची थी। Don't be so upset even though this seems like a total loss. इससे उनको पूरा बहुत ही ज़्यादा लॉस हो गया था, उनके पास कुछ भी क्रॉप्स में सब कुछ डिस्ट्रॉय हो गया था, उनके पास कुछ भी नहीं बचा था। Remember no one dies of hunger. वो तब भी लैंचो ऐसा बोलता है कि कोई भी भूखा नहीं मरेगा। That's what they say, no no one dies of hunger. तो उनके जो सॉन्स है, जो बेटे, वो बोलते हैं क्या इतना सारा हो जाने के बाद भी तुम बोल रहे हो कि कोई भी भूखा नहीं मरेगा। All through the night Lencho thought only his one hope. लेकिन पूरी रात लैंचो जो है वो उसकी जो एक ही जो एक आशा बची थी उसी के बारे में वो सोच रहा था कि भगवान उसकी मदद करेंगे। जिनकी आइस उनको ऐसा इंस्ट्रक्टेड करती थी, मतलब भगवान की आइस ऐसा उनको बता रही थी लैंचो को कि कुछ न तो कुछ वो करेंगे। Lencho was an ox. Lencho जो है वो एक ऑक्स की तरह काम करता था, ठीक है, जो पूरे दिन अपने फील्ड यानी उसके जो खेती है उसके दिन भर काम करता रहता था। But still he knew how to write, लेकिन फिर भी उसको लिखना पढ़ना आता था। द फॉलोइंग संडे, इस संडे को उसने जैसे ही सुबह हुई उसने सबसे पहले एक लेटर लिखा और उस लेटर में उसने भगवान के लिए वो एक लेटर लिख रहा था, ठीक है, मेल लिख रहा था। It was nothing less than a letter to God. God, he wrote, if you don't help me. Lencho लिखता है कि भगवान अगर तुमने मेरी हेल्प नहीं की तो मेरी फैमिली और मैं, हम सब इस साल भूखे ही रहेंगे। I need a hundred pesos, मुझे हंड्रेड पेसोस की ज़रूरत है। In order to sow my field again, मुझे मेरी खेती को वापस से ग्रो करने के लिए मुझे हंड्रेड पैसों की ज़रूरत है। And to live until the crop comes becomes the hail storms.
और फिर वो बताता है कि किस तरह से उसके जो क्रॉप्स है वो पूरी तरह से डिस्ट्रॉय हो चुके हैं और अब उसको हंड्रेड पैसों की ज़रूरत है। ही रॉट, वो लिखता है गॉड को ऑन द एनवलप और उसके बाद उसको एनवलप में डाल देता है। Put the letter inside and still trouble went to town और उसके बाद वो उसको लेकर शहर में चला जाता है, टाउन में चला जाता है। At the post office, post office में, और इसके बाद उसमें स्टैम्प लगाकर लेटर पे उसको मेल बॉक्स में डाल देता है। वन ऑफ द एम्प्लॉयज़, उसमें से एक employees who was a postman, जो पोस्टमैन था, and also helped at the post office went to his boss, वो अपने बॉस के पास वो पोस्ट लेकर जाता है। Laughing heartily and showed him the letter to God. बहुत ही ज़ोर से वो लोग हंस रहे थे और उसको भगवान का जो लेटर है वो उनको देता है। Never in his career as a postman had he known that address. The post master a fat, जो पोस्ट मास्टर है वो एक बहुत ही अलग, एक बहुत ही फ्रेंडली और प्लीसेंट, मतलब बहुत ही दयालु, बहुत ही अच्छा इंसान था post master. Also broke out laugh, उसने अपना हंसना बंद किया। बट ऑलमोस्ट इमीडिएटली, और उसने बहुत ही जल्दी वो सीरियस भी हो गया। And tapping the letter on his desk commented, what faith, कि इसको कितना विश्वास है भगवान के ऊपर। I wish I had the faith of the man who wrote this letter, कि काश ऐसा हो सकता कि मैं जिसने ये लेटर लिखा है मैं उसकी मदद कर सकता और उसका जो भगवान के ऊपर जो विश्वास है वो बना रहता। Starting up correspondence with God, मैं उसका ये जो लेटर है भगवान का वो मैं लेटर भगवान तक पहुंचा सकता तो कितना अच्छा होता, ऐसा पोस्ट मास्टर सोचता है। So in order not to shake the writer faith in God, the postmaster came up with an idea. और इसके बाद जो पोस्ट मास्टर उनको एक आइडिया आता है आंसर द लेटर, उस लेटर का आंसर देने के लिए। But when he opened it, जब भी उस, उन्होंने उसको खोला तो it was evident that in that to answer it he needed, कि उसका आंसर देने के लिए उस उनको कुछ पैसों की ज़रूरत पड़ेगी। Some something more than goodwill, ink and paper. But he stuck to his resolution. He asked for money from his employees. और उन्होंने पोस्ट मास्टर ने उनके जो एम्प्लॉयज़ थे जो वहाँ पे काम करते थे उनसे भी उन्होंने कुछ पैसे लेने के बोले। He himself gave part of his salary. उन्होंने सबको बोला कि तुम लोग अपनी सैलरी में से कुछ पैसे लेंचो के लिए इकट्ठे करो। और पोस्ट मास्टर ने भी खुद के सैलरी में से एक छोटा सा हिस्सा उसमें लेंचो के लिए जमा किया। एंड सेवरल फ्रेंड्स, उनके जो कुछ फ्रेंड्स हैं उनको बोला कि भाई कुछ एक्ट ऑफ चैरिटी दिखाओ, कुछ दयालु दया भाव दिखाओ और इसमें कुछ पैसे रख दो, हम लेंचो को ये पैसे दे देंगे।
It was impossible for him, उनके लिए बहुत ही ज़्यादा मुश्किल था कि वो हंड्रेड पैसोस जमा कर पाते हैं। So he was able to send the farmer only a little more than half. उन्होंने आधा से सिर्फ थोड़ा सा ज़्यादा पैसा उन्होंने जमा किया था, यानी कि सेवेंटी पैसोस उन्होंने जमा किए थे। He put the money in an envelope, और इसके बाद उन्होंने एनवलप पे वो पैसे भर दिए, ठीक है, एनवलप में उन्होंने वो पैसे भर दिए जितना उन्होंने जमा किया था। एड्रेस्ड टू लेंचो, और इसके बाद उन्होंने लेंचो के लिए वो एड्रेस बनाया। And with it a letter containing only a single word of as a signature, और इसके बाद उन्होंने भगवान का सिग्नेचर कर दिया, यानी कि सिंपल वर्ड में उन्होंने गॉड ऐसा लिख दिया। The following Sunday Lencho came a bit earlier than usual to ask if there was a letter for him. और फिर नेक्स्ट संडे जो लेंचो है वो आता है और ऐसा पूछता है कि क्या उसके लिए कोई लेटर आया है। It was a postman himself who had handed the letter to him, while the postmaster, experiencing the contentment of a man who was performed a good deed, looked on from his office. और इसका देख पोस्टमैन आता है जो उनको अपने हाथ से वो लेटर लेंचो को देता है। और ये सब जो है पोस्ट मास्टर देख रहा था, ठीक है, खिड़की में से पोस्ट मास्टर ये सब कुछ देख रहा था और उसको ऐसा महसूस हो रहा था, उसको ऐसा फील हो रहा था कि उसने कुछ अच्छा काम किया है। Lencho showed not the slightest surprise, लेकिन लेंचो को कुछ भी बहुत ही ज़्यादा सरप्राइज नहीं हुआ, ठीक है, उसको थोड़ा भी आश्चर्य नहीं हुआ था लेंचो को, क्योंकि लेंचो को भगवान के ऊपर पूरा पूरा कॉन्फिडेंस था कि लेटर आएगा ही आएगा, भगवान उसकी मदद करेंगे ही, इसलिए लेंचो को थोड़ा भी सरप्राइज नहीं था। लेकिन उसको जब उसने पैसे काउंट किए तो उसको बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आ गया। उसने बोला कि भगवान आपसे तो कोई मिस्टेक नहीं हो सकती है। Nor could he have denied Lencho what he had requested, क्योंकि उसने हंड्रेड पैसोस की रिक्वेस्ट की थी और उसको सिर्फ सेवेंटी पैसोस ही मिले थे। Immediately Lencho went up to the window, और फिर जल्दी से लेंचो जो है वो खिड़की के विंडो के पास जाता है और उनसे पेपर और इंक मांगकर उसके ऊपर लिखने लगता है। Writing table he started to write, वो लिखता है विथ मच व्रिंकलिंग, बहुत ही गुस्से से वो लिखता है और उसकी जो भी फीलिंग है सारी एफर्ट्स लगा देता है कि वो अपनी फीलिंग्स को उसमें, उसके जो आइडियाज है उस, उसको वो लेटर में एक्सप्रेस कर सके, ठीक है। When he finish, जब वो अपना लेटर लिखना फिनिश कर देता है तो लिखता है he went to the window, window to buy a stamp which he licked and then affixed to the envelope with a blow of his fist. The moment the letter fell into the mailbox, the postmaster went to it. It said. यहाँ पे इसके बाद जब वो अपना पूरा लेटर लिख लेता है तो लेंचो जो है वो वापस पोस्ट में जो चिट्ठी है उसका जो मेल है उसको जाके एनवलप में रख देता है।
ठीक है? और इसके बाद जो पोस्ट मास्टर है फटाफट जाके वो मेल बॉक्स में से वो चिट्ठी उठा लेता है, वो लेटर उठा लेता है और उसको पढ़ने लगता है। और उसमें लेंचो ने लिखा था कि God of the money that I asked for only seventy pesos reached me. तो यहाँ पे लेंचो ने उसमें लिखा था कि भगवान मुझे सिर्फ सेवेंटी पैसोस ही मिले थे, जबकि मैंने आपसे हंड्रेड पैसोस की मांग की थी। सेंड मी दी रेस्ट, अभी जो इतने पैसे बाकी है उतने पैसे आप मुझे वापस से भेज दीजिए, लेकिन इस बार आप पोस्ट ऑफिस के द्वारा मुझे ये पैसे मत भेजना, क्योंकि ये जो एम्प्लॉयज़ है ये सब बंच ऑफ क्रुक्स है, मतलब ये लोग मिले हुए हैं, ये लोग लालची है, चोर है ये लोग, ऐसा लेंचो ने उसमें लिखा था। और ये सब देख के जो पोस्ट मास्टर है और उनके जो एम्प्लॉयज़ है वो सब लोग बहुत ही ज़्यादा गुस्से में आ जाते हैं। तो यहाँ पे इसी के साथ आपका ये चैप्टर ख़त्म होता है। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आपको कुछ भी नहीं समझ में आया तो आप हमें कमेंट कीजिए, ठीक है। मिलते हैं में। जय हिंद, जय भारत।